कन्नोज में फकीरपुरा गाउं में सपेरे की बस्ती पहुचे अखिलेश यादब पीडिये की जनसवा में बोट काटे जाने पर चुनाओ आयोग को घेरा अखिलेश यादब ने कहा कि बहुत बड़ा तमाचा है चुनाओ आयोग के उपर जो कहता है कि हम बोट बढ़ाना चाहते हैं लेकिन अफसरों पर कारवाई नहीं करता सपेरों की बस्ती में महलाओं ने तक्ती लेकर आयोग सी लगाई गुहार जिंदा होने के बार भी बोटर लिष्ट से काट दिया गया महलाओ का नाम चुनाओ आयोग हम जिंदा हैं की तक्ती लेकर अखिलेश यादम की जनसवा में पहुंची महलाओं अखिलेश यादम ने भाजपा को भी जम कर घेरा कहा कि ये मुद्दों से भागने के लिए धार्मिक चीजों के पीछे चिपते हैं भारत को बिसुगरू बनाने वाले नौजवान को रोजगार नहीं दे पा रहे अखिलेश यादम ने पार्टी को जिताने की जनसवा में की अपेल जो लोग बोट डाले थे पहले आज ये बोटल लिस्ट में मार दी गई हैं और बताओ ये हमारे बगल में खड़ी अगर बोटल लिस्ट में देखे हैं तो इनका नाम है यह नहीं बोटल लिस्ट में ये जान बूश करके किया था अगर एक गउं में इतने निकलने आसपास कितने लोग निकले रहोप बीस अगर इनों अनिल ने पहले ढूल लिये होते हर गउं में 20 बीस तो पहले चगल जित गह होते हैं हाँ ये सच है हमें ऐसी तरह BJP नहाराया मुझे याद है मुझे याद है कि जब मैंने अपने सुम्गिनन में कहा कि उन्होंने समाजवादी पार्टी के अपने एक कारकरता नेता जो हमारे बोटर है खासकर जो गाउं में रहे हमारे बोटर उनका नाम काट दिया जो समाजवादी बोटर थे उनके नाम काट दिये तो एलेशन कमिशन ने मुझे नोटिस दिया कि आपने किस हधार पर कह दिया कि हमारे बोट काट दिये मैंने उन्हें उत्तफरेज के अठारा हजार बोट ऐसे ही अठारा हजार बोट एफडेविट के साथ भजवाया कि ये लोग जिंदा है ऐसे उत्तफरेज में हमें 18,000 लोग मिल गए थे 18,000 मिल गए थे इन्हें और जो ड़ूड ले अँद दस तो सोचो 18,000 और दस बोट हमें मिल गए हैं जो हमारे बोट थे जिने जिंदा हैं लेकिन बोट अलिस्ट में ने डीड कर दिया ने मार दिया सुची और मैं आपसे कहना चाहता हूँ आपसे एफिटिविट भी लेंगे ये जो आरो होते SDM ये भागते फुरेंगे ये SDM जो है वो भागते फुरेंगे क्योंकि आरो की जिमेदारी है बोट बटाना घटाना लेकिन ये सरकार सुनने वाली नहीं है हम लोग लड़ेंगे और ऐसे अधिकारी जिनोंने इनके जिन्दा होने पर बोट काट दिये उनके खिलाफ कारवाई करा करके उने सजा दिलाने का काम करेंगे अगर ये हमारे गरीब नहीं जुकेंगे इन्हें आएंगे मनाएंगे आके वो लोग पुलिस से भी डराएंगे धमकाएंगे लेकिन हम अपने कायकरताओं सकेंगे अगर नहीं जुकोगे तो वो I.S. जुक जाएगा आप जुक जाओगे तो I.S. नहीं जुकेगा आप नहीं जुके तो I.S. को जुकना पड़ेगा और आप से और हम से माफी मागनी पड़ेगी और जब कारवाई करेंगे उन्हें नौकरी खत्रे में हो जाएगी उन्टी